नमस्कार स्वागत है आपका लाइफ सिरीज के एस्ट्रो चानल में और मैं हूँ आपके साथ रिया आज हम बात करेंगे घर में कौन से तुलसी के पौधु को लगाना शुब माना जाता है तो आईए जानते हैं हिंदु धर में घर में तुलसी का पौधा लगाना बहुत ही शुब और पवित्र माना जाता है लोग बड़ी ही भक्ती भाव से तुलसी की पूझा करते हैं कहा जाता है कि तुलसी को घर में लगाने से वास्तु दोस्दूर होता है इतना ही नहीं तुलसी को और शदी पौधा भी माना जाता है वही हिंदु धन की मानिताओं के मुताबिक तुलसी में भगवान का वास होता है यही कारण है कि इस पौधी को लोग अपने घरांगर में लगाते हैं साथ ही तुलसी की पौधों को पूशने मानते हुई लोग सुबा साम इसकी पूजा करते हैं कहा जाता है कि रोज सुबा तुलसी में जल देनी और शाम के समय इसकी नीचे दीपक जलाने से घर में मा लक्षमी का वास होता है वही वास्तु सास्त्र के अनुसार तुलसी का पौधा घर में सकरात्मक उर्जा का संचार करने के साथ साथ घर में सुख सम्रिद्धी विलाता है वैसे तो हिंदु धर में दो प्रकार के तुलसी के बारे में बताए क्या है रामा तुलसी और श्यामा तुलसी आईए जानते हैं वास्तु के मुताबिक घर में कौन से तुलसी का पौधा लगाना मंगलकारी और शुब होता है साथ ही इसे किस दिन घर में लगाना चाहिए सबसे पहले जानते हैं रामा तुलसे के बारे में वास्तु सास्त्र के दिर्श्रिकों से घर में रामा और श्यामा दोरू ही तुल्सी का अपना अलग-अलग महत्व है वास्तु के मताबिक घर में इन दोनों में से किसी एक को लगाये जा सकता है जिस तुल्सी की पौधू की पत्यां हरी होती है उसे रामा या उज्वल तुल तुलस्यमत तुलसी की नाम से जाना जाता है तरसल मानेता है कि इस तुलसी का संबंद घगवान करिश्ण से है क्रिश्ण की रंक की समान होती है आयूर वेद में विन तुलसी को अच्छा माना जाता है अब जानते हैं कि रामा तुलसी और श्यामा तुलसी को घर में किस दिन लगाना शुब्म और मंगलकारी होता है धार्बिक मान्यताओं के नुसार श्यामा ये रामा तुलसी कार्थिक मास के किसे भी दिन गुरुवार को लगाना सबसर शुब्म और मंगलकारी होता है इसलिए इस दिन घर में तोलसी का पौधा लगाना शुब माना जाता है तो फिलहाल के लिए इतना ही आपको हमारी द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं चैनल को सब्सक्राइब करें फेस्बूक पेज को लाइट करें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद